अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, ईद मुबारक। Eid Ka Samaa आप सबके लिए लेकर आया है ढेरों खुशियाँ। तो चलिए आइए मिलकर मीठी मीठी बातें करते हैं और आज आपको बताती चलूँ कि Eid Ka Samaa कौन हमारे साथ बांध रहा है। मैं हूँ आपकी मेज़बान बुशरा खान, मेरे साथ हैं हाफिज़ मोहम्मद इमरान और आज हमारे स्पेशल गेस्ट कौन है जनाब, गेस करें। इंटरनेशनली रिनाउंड सफ़िया अव्वल के तज्ज़ियाकार, top notch political analyst, Pakistan के मशहूर जर्नलिस्ट की मैं बात कर रही हूँ hassan nisar साहब की। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक।
खैर मुबारक, thank you very much. आपने भी पाकिस्तानियों वाली हरकत की है और वो है अकरबा परवरी, बढ़ा चढ़ा के बयान करना। चूँकि आपके साथ ताहिर है, मेरा एक
ईद मुबारक जी।
<laughs> आज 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 यहाँ पे असल में ना चौराहा यहाँ पे है।
ताल्लुक है बेटा।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ,
आज देखिए ना स्पेशल हमारा ईद का जो है ना एक स्पेशल मज़े का एक जैसे कहते हैं ना महफिल बांधी हुई, आज आप माशाल्लाह हमारे साथ हैं तो फिर देखें कैसी मीठी मीठी बातें होती हैं और खुशियाँ बांटते हैं। आप मुझे ये बताइए सबसे पहले, आपका जो नाम है माशाल्लाह hassan nisar साहब, इसके पीछे क्या कहानी है?
इसके पीछे तो कहानी तो कोई नहीं है। हमारे पूरे ख़ानदान में मेरे दादा इमामुल हक, मेरे वालिद निसारुल हक, मेरा रियल नेम है इसरारुल हक, अनवारुल हक, ऐनुल हक, मिसबाउल हक।
हम्म,
हमारे ख़ानदान में दो तीन जनरेशन्स, तीन जनरेशन से अब्दुल हक, अनवारुल हक, वो इस तरह के नाम हैं। तो मैंने when I had differences with my father, a father I loved, adored, idolized, तो वो मुझे सिविल सर्विस में धकेलना चाह रहे थे। बहरहाल इस पर फिर थोड़ा उन्होंने कहा कि अपने फ़ैसले उस वक्त करना है जब तुम अपने कदमों पे खड़े हो जाओ। दो दिन के बाद मैंने घर छोड़ दिया और मैंने अपनी अम्मी को, अल्लाह बख्शे उनकी चंद साल पहले जुदा हुई हमसे, तो मैंने अम्मी को कहा कि उनको कह देना कि मैं उनकी दी हुई डिग्री और नाम भी इस्तेमाल नहीं करूँगा। तो मेरे वालिद का नाम चूँकि निसारुल हक था, तो फिर जब बारह चौदह साल के बाद नॉर्मलाइजेशन हुई और अल्हम्दुलिल्लाह I was successful, जो मैंने करना चाहा। उनका ख़्याल था कि लिखने पढ़ने में, प्रोफेशन में, I wanted to become a writer, तो उनका ख़्याल था कि ये लोग भूखे मरते हैं तो क्या झक मार रहे हो ये वो।
हम्म। हम्म।
लेकिन आपके दादा भी तो राइटर थे ना, शेक्सपियर उन्होंने प्रॉपरली,
तो नो, नहीं, मेरे दादा को दुनिया कहती थी कि शेक्सपियर के हाफिज़ हैं।
हाँ जी, पूरा पूरा हिफ्ज़ किया हुआ था।
हम्म।
हाँ, वो उनको बिल्कुल, उनको पेज नंबर तक याद होता था। मेरे दादा की बात है, मेरे वालिद नहीं।
हम्म।
उनको पढ़ने से दिलचस्पी थी, लिखने से नहीं थी। तो फिर after many years he asked me के ਬੁੱਲੂ ਦੇ ਪੱਠੇ ਨਾਮ ਤੂੰ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਵੀ। मैं कहा जी मैं अपनी वल्दियत तो चेंज नहीं सी कर सकता ना, तो मैंने कहा आप भी मशहूर हो जाएंगे।
<laughs>
वो इस तरह बात ख़त्म हुई।
अच्छा, ये ईद पे हम बैठे हैं, आपको अमूमी तौर पर लोग सुनते हैं तो एक बड़े दबंग, गुस्से में, इनकलाबी, बागी, बागियाना अल्फाज सुनने को मिलते हैं। ईद का, ईद वाले दिन आपकी क्या मसरूफियत होती है, कैसे गुजरती है?
नहीं, पहले तो मैं जो इल्ज़ामात आपने मुझ पे लगाए हैं या जो व्यूअर्स लगाते हैं, मैं उनसे मोहब्बत करता हूँ, उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ।
हम्म, हम्म,
मैं बागी शागी तो बिल्कुल नहीं हूँ, जावेद हाशमी होगा, मैं नहीं हूँ।
अच्छा, ठीक है।
चूँकि अगर आप इंसानों की तारीख़ पढ़ो और देखो, जिसे हम इनकलाब कहते हैं ना, ये सबसे बड़ा फ्रॉड है।
हम्म,
हर इनकलाब के नतीजे में पुराने ज़ालिम रिप्लेस हुए नए ज़ालिमों के साथ,
नए के साथ, अच्छा,
वो बिलाखिर फिर यजीदों का एक पहली बात। दूसरा जो आप कहते हो ना कि अब हम बैठे हैं, ठीक है, बुशरा आई हुई है घर पे मेरी बेटियों की तरह, तो नॉर्मली मुझे बैरून मुल्क से जो पाकिस्तानी आता है उसको अगर मेरा कोई जान पहचान वाला मिल जाए तो वो कहता है जी हमें मिलवाएं।
हाँ,
आधे पौने के घंटे के बाद शौहर या उनकी वाइफ वो ये बात करती हैं कि जी आप तो इतने सॉफ्ट हैं, आप इतने पोलाइट हैं, टीवी पे तो आपको देखते हैं, बिल्कुल वही बातें जो आपने की हैं।
हाँ,
तो मैंने कहा देखो बात सुनो, सफ़े मातम पे लोग दंदियाँ नहीं निकालते। आप Pakistan के हालात के बारे में गुफ्तगू शुरू कर दो, Pakistan में लोगों के साथ जब से मैंने होश संभाला है जो कुछ हो रहा है उस पर गुफ्तगू शुरू कर दो, मेरा ब्लड प्रेशर चढ़ना शुरू हो जाए।
हम्म,
हम्म।
मैं घर से नहीं निकलता। क्यों?
क्यों?
उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि जो कुछ सड़कों पे होता है ना, जिस जगह पे आप खड़े हो जाएं, you are surrounded by little children, women. अब उसमें ये जो ख्वाजा सरा थे जो एक ज़माने में शादियों ब्याहों पे रिस्क, अब वो रिवाज ख़त्म हो गया।
हाँ, हम्म,
You are surrounded by them and if you even if you do something for them तो नाकाफ़ी होता है, कुछ भी नहीं होता। अब उनको भी धोखा दे रहे होते हो, ख़ुद को भी धोखा दे रहे होते हो। सो जब Pakistan और इसके हालात की देखो, हम मेरे बुज़ुर्गों ने, मैं नहीं तो I was born here, तीन शहरों से माइग्रेट किया, जालंधर, अमृतसर, लुधियाना।
hmm,
अमृतसर का सबसे बड़ा चौक आज भी फरीद चौक मेरे परनाना के नाम पे। मैं जब पहली बार ईस्ट पंजाब गया हूँ, तीनों शहरों की मट्टी लेके आया और बेलीपुर अपने फार्म हाउस में मिक्स करके वहाँ गुलाब लगाए। ये सारा कुछ इसलिए था। ये वो मुल्क है कि अगर आप कामयाब हो भी जाओ ज़ाती तौर पे, आप नाकाम हो।
चूँकि बहुत बेहया, बेशर्म और ढीठ आदमी चाहिए कि उसके अपने हालात बहुत आला हों बेशक, और वो खुश रहे।
हम्म। ठीक है।
वो अपनी आंखों पे पट्टी बांध भी लेगा तो उसके मुलाजमीन हैं, वो उसको मार्केट से दुगने भी पैसे देगा, उनकी ईदें शबरातें, उनके बच्चों की तालीम तक का भी करेगा, तो क्या कर लेगा।
हम्म।
सो जब हालात की बात, ये वही मैंने कहा ना कि जब ताज़ियत के लिए आप जाते हो तो आप
तो आप दंदियाँ नहीं निकाल सकते।
बिल्कुल, बिल्कुल सही बात,
धंधियाँ नहीं निकालते, आपका जब सवाल ज़ाहिर है मेरे साथ किस तरह के सवाल होते हैं उसी तरह का मैं जवाब देता हूँ और उसी तरह का मेरा अंदर हो जाता है, जो फिर चेहरे पे भी आ जाता है, आपके लहजे में भी आ जाता है। अदरवाइज़ नॉर्मली मैं तो बड़ा सॉफ्ट और लविंग आदमी हूँ, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। मेरे मुलाजिम कहते हैं लोग आपको एक्सप्लॉइट करते हैं, can you beat it?
ये
हमारे जो घरेलू मुलाजिम, कोई चौकीदार हैं, कोई ड्राइवर हैं, वो कहते हैं जी कि लोग तो आपको ना एक्सप्लॉइट करते हैं, कैसे करते हैं उसको छोड़ें आप।
हम्म।
तो मैं हंसता हूँ, मैं कहता हूँ अच्छा यार चलो ठीक है रहने दो।
अच्छा, तो ये इसका मतलब ये है कि जो तलखी है ये हालात जो इर्द गिर्द देखें,
नहीं, जब इस मौजू ही ऐसा होगा,
मौजू ऐसा होगा, हम्म।
बिल्कुल सही है, मौजू होगा,
हम अच्छी भली गुफ्तगू करते करते अल्लाह माफ़ करे, हम यकदम किसी को कोई दहशतगर्दी के वाक़या का ज़िक्र शुरू कर दें तो स्माइल आपकी गायब हो जाएगी, आपका लहजा तब्दील हो जाएगा, आपके लफ्ज़, आपकी लुग़त बदल जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
So it is like that. मैं मिस्त्री नहीं हूँ, मेरा प्रॉब्लम है, मैं टू मैं I am not a mechanic,
सिचुएशन के हिसाब से, ठीक,
Mechanic.
मेरी अप्रोच क्लैरिकल नहीं है, मैं रोबोट नहीं हूँ, I am a human being.
हम्म।
मेरा स्टार भी, मेरा सन साइन जो मेरा है ना, वो बड़ा मनहूस है। मैंने तो कहा भी है, लिखा भी है एक, एक दो कॉलम्स में कि मेरा बस चले मैं जुलाई में बच्चों की पैदाइश पे पूरी दुनिया में पाबंदी लगा दूं। कैंसेरियंस जो है ना, I am a Cancerian,
हम्म।
हम्म,
ये हाइपर सेंसिटिव होते हैं। लिंडा गुडमैन ने बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा है कि कैंसेरियन एक ऐसा आदमी होता है, एक्सेप्शंस होंगी
हम्म।
मुझे नहीं पता, एक ऐसा आदमी होता है कैंसेरियन कि अगर वो किसी को डूबते देख ले और उसको तैरना ना आता हो तो फिर भी छलांग मार
फिर भी इस्लाम
और मदद करेगा, ठीक,
देगा उसको बचाने के लिए। यानी ये पागलपन की। सो ठेका तो नहीं लिया हुआ ना, if you made it in life और if you are comfortable point to help with everybody, एक ये रवैया है, ये हमसे नहीं होता।
ठीक है,
ठीक है, क्योंकि मैं तो ब्लेम करता हूँ कि because I am a Cancerian, जिसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, मुझे कुछ ज़्यादा चुभता है।
ज़्यादा अच्छा। अभी आपने तीन शहरों, मुख्तलिफ़ शहरों का ज़िक्र किया और वहाँ से मट्टी ला के आपने अपने फार्म हाउस पे वहाँ पे फूल लगाए।
उस मट्टी से इतनी मोहब्बत, इसका मतलब ये है कि इस मट्टी से भी फिर आपको बहुत मोहब्बत।
मैं छोड़ना चाह रहा हूँ। मैंने अपने बारे में ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है किसी चैनल पे, मुझे चैनल याद नहीं, कि मुझे ख़ुद को देख के समझ आती है कि धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, उसका मतलब क्या है।
हम्म हम्म
मैं वो हूँ। I don't want to live in this country. वो कहते हैं ना, सांप के मुंह में छिपकली आ गई है ना, वो उगल सकता है ना निगल सकता है।
हम्म
कैंपस की ये जो नहर है, इसके किनारे हॉस्टल नंबर वन में पाँच साल, तो मेरा एक दोस्त साथ था मेरे, सुलू दुरानी, वो कैलगरी में होता है।
हम्म
तो एक बार वो वहाँ से गुजरते हुए तो मैंने कहा यार सुलू तुझे ये नहर याद आती है? तो उसकी आवाज़ भर आ गई, उसने कहा ये मेरी पसलियों के दरमियान से गुजरती है,
मेरी पसलियों के दरमियान से गुजर।
दरमियान से गुजरती है। सलाउद्दीन दुरानी उसका नाम है, उसको प्यार से सुलू कहते हैं। कैलगरी में होता है, पहले वैंकूवर में था कई साल, बीस पच्चीस साल वहाँ रहा। तो ये बहुत मुश्किल है, लेकिन for the sake of my children मैं ये कुर्बानी दूंगा। I am just waiting for one or two things. Mohammada आपकी कॉलीग है, बेटी मेरी, उसका घर फिनिशिंग स्टेजेस पे है, फर्निश हो रहा है, ये वो, उसको जो गिफ्ट किया है तो एक वो, दूसरा मेरा भांजा और बेटा मेरा, they are going, मेरे भांजे का ऑलरेडी ऑफिस है दुबई में, जाके वहाँ के जी वो उनकी कोई पता नहीं उनका कोई मीडिया टाउन नहीं, कोई इस तरह का पता नहीं क्या कहते हैं उसको, वो है।
हाँ। हम्म
और बाकी वहाँ जाके देखो कोई घर शहर को, ये मीडिया सिटी है उनका, वहाँ जाके रजिस्ट्रेशन कराओ मेरे यूट्यूब चैनल की और ये और वो।
मीडिया सिटी, Dubai media city. हम्म
उसके बाद I don't want to live and I can not leave.
लेकिन ये हाँ
Dubai का अमेरिका में मेरा सारा कुछ है, मतलब मेरे इन लॉज हैं for the last twenty eight years, मेरी बहनें हैं बाहर, कोई इशू नहीं है, लेकिन मैं इतनी दूर जा नहीं सकता।
हाँ
तंग आके साल हा साल सोच सोच के जलील होके फैसला किया दुबई के हक़ में, और उसकी सिर्फ एक वजह है कि जब दिल मुट्ठी में आ जाएगा, तीन ढाई तीन घंटे है ना, साढ़े तीन, तो
वो कैसा आसानी से। ये बहुत मुश्किल से फैसला किया, बहुत सख्त दिल, मतलब आप मट्टी वहाँ से ले आए।
मैं आपको बता नहीं सकता। मैंने कहा कि नहीं, मैं सच्ची बात आपको बता रहा हूँ, ये मैंने कुछ सोच के नहीं कही थी, मेरे मुंह से निकल गई थी कि बचपन से पढ़ते आए ना मुहावरा, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का।
हाँ
जी।
तो मुझे अपना आप देख के इसकी समझ आई, मुझे समझ नहीं आ रही मैं छोड़ूं के रखूं इसको।
हम्म।
देखें, अगर आपके लिए हर चीज़ बेहतरीन हो,
हम्म
आपका इर्द गिर्द गंदा, गलीज़, गंदगी, गलाज़त का मतलब सिर्फ ये गलाज़त का ढेर नहीं, गुर्बत से बड़ी गलाज़त क्या है? सर्दियों में जब आप इतने इतने छोटे छोटे बच्चे, कांपती हुई औरतें, उनको जब भीख मांगता देखते हो, अखबारों में जो खबरें पढ़ते हो, वो, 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 वो बच्चे ने खुदकुशी कर ली, बाप ने बच्चे मार के पाकिस्तानियों के नाम एक पैगाम लिखा के कराची में हुआ, तीन बच्चे मारे, सुसाइड किया।
मार मार दिया।
तो उसके बाद अगर कोई बंदा नॉर्मल है तो मैं तो उसको बस खराज अकीदत ही पेश कर सकता हूँ।
हम्म।
He is not, he is, he is an animal, he is a manimal. Manimal, man और एनिमल का मिक्सचर।
मैंने का मिक्सचर इंतजार है
हाउ कैन यू, देखो बुरे से बुरा आदमी भी हो, अगर कहीं बैठा हो, तीन दिन का भूखा बच्चा उसके सामने हो, वो खाना खा सकता है? बस बुरे से बुरा आदमी, बच्चा, बच्चे की आंखों में भूख उसको नजर आ जाए, वो कहेगा आओ बेटा।
बड़ा। हम्म।
तो जहां इर्द गिर्द इतना कोहराम मचा हो, रही सही कसर, टीवी, मीडिया, फलाना, सियासी हालात, वहाँ वो मुल्क ही बिका हुआ है प्रैक्टिकली।
हम्म।
ये अभी वो ख्वाजा आसिफ ने कहा है दिवाली, और दिवाली लोग तो कब के हो गए। अब मुल्क के साथ क्या होता है, जो होना था वो हो चुका है। देखो बात सुनो, जिस मुल्क को बनने के बाद छिहत्तर साल बाद मसला क्या है? रोटी, दूसरा रोजगार, तीसरा जराइम, अदम तहफ़्फ़ुज़, इंसाफ का ना मिलना। वो छिहत्तर तुमने इसलिए बनाया था। It's it's a matter of simple plain common sense.
हम्म।
इसमें कोई देखो मैं फिर जज्बाती हो रहा हूँ, मौजू आपने ऐसा छेड़ दिया ना, क्या कमाया Pakistan?
हम्म।
जब देखो बहू बेटियां बहनें, पता नहीं लोगों के साथ क्या कुछ हुआ। अब जहां उनके बाप दादा परदादा के कब्रें थीं वो इलाके छुड़ गए, जलील मार, पता नहीं क्या क्या कुछ हुआ। ऑफिस में आपके कॉमन पेन नहीं थी, वो कागज़ करने के लिए वो कांटे इस्तेमाल होते थे, एक किताबों में है, ठीक।
कागज़ हम्म। कांटे इस्तेमाल होते थे। बिल्कुल।
उस वक्त आपने पता नहीं पचहत्तर करोड़ या कितना इंडिया से लेने था, और गांधी जी ने मरण व्रत रोज़ा वो ये क्या भूख हड़ताल की कि Pakistan का हक है उसको दो। यानी भूखे नंगे गलीज उजड़े हुए लोग, जिनके बेटे ज़िबा हो गए, जिनकी बेटियां बहुएं बहनें पीछे रह गईं, मुल्क मकरूज़ नहीं था।
हम्म।
उसने पचहत्तर करोड़ लेना था इंडिया से।
लेना था।
छिहत्तर साल बाद आपका वो बच्चा जो भी दुनिया में भी नहीं आया वो भी बिका हुआ है, वो भी गिरवी पड़ा है।
वो भी मकरूह।
इसलिए जाने नहीं, ये मौजू आपने फिर छेड़ के बुराई किया।
अच्छा सर, ये ये एक छोटी सी ये चौराहा, इस ये नाम कैसे और इसके पीछे क्या सोच थी?
हाँ यार, कोई सोच समझ के मैंने कोई ज़िंदगी को इतनी गुजारी नहीं है अकल के साथ।
अच्छा।
मैं विम्स पे रहने वाला आदमी हूँ।
मैंने कभी कोई अकल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया। जो चीज़ें अच्छी लगी ज़िंदगी में वो कर गुजरे, परवाह नहीं की, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। जिसने अपने घर से, मैं छठी में, I was a student of six class when I used to drive, वो एक घर बार छोड़ के हॉस्टल में रहते थे शहजादों की तरह। मैंने और मेरे एक दोस्त ने मिलकर गाड़ी रखी हुई थी, प्रिंस, पचास साल पहले।
हम्म।
वो भी जापानीज़ गाड़ी थी, वो हिट नहीं हुई, वो छोड़ दिया।
हम्म।
तो ये बताएं,
आगा पीछा कोई भी नहीं था, हॉस्टल में छोड़ चुका था।
हम्म।
सो ये नहीं, ये सोचे समझे बगैर ज़िंदगी जो विम्स के तहत गुजारी।
ठीक है। अच्छा सर, ये जब हम आ, बात करते हैं, आपने कहा कि हालात की वजह से तलखी आती है, खुशी किस बात पर होती है?
नहीं, हालात की वजह से नहीं आती भाई, बुरे हालात की वजह से आती है।
बुरे हालात की वजह से, बुरे हालात की वजह से
जब आप भूख, नंग, एक्सप्लॉयटेशन, ना इंसाफ़ी, पुलिस है, तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, वापडा है, बिजली नहीं है।
देखेंगे बिजली नहीं है,
मेरा एक पुराना कॉलम है, वो गैस का, मैं गैस नहीं है, अदालतें हैं, इंसाफ नहीं है, क्या है ये?
<laughs> ये नहीं है, इंसाफ नहीं है,
स्कूल है, एजुकेशन नहीं है,
एजुकेशन नहीं है,
जवानी है, डिग्री है, रोज़गार नहीं है,
रोज़गार नहीं है।
तो ये जो पूरा माहौल है सारा का सारा, ये जो ज़माने की तलखी है और इसने आपको इतना जो रिजिड तलखी ना कहूँ, हकीकत पसंदी है, ठीक है।
तो फिर बंदा, हाँ नहीं, तलखी मत कहो, ये हकीकत पसंदी है।
तो देखिए ये जो
ये ना हो तो फिर कमीनगी है, फिर खुदगर्जी है कि I am comfortable, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह किसी चीज़ की कमी नहीं है, शांत ज़िंदगी गुजारो।
हम्म हम्म
नहीं, और मेरे लिए ज़्यादा अज़ियतनाक है कि आप एज एन इंडिविजुअल ज़िंदगी में कामयाब हो जाओ, जो हमारे पैमाने हैं सो कॉल्ड कामयाबी के, पता नहीं कामयाब कौन है कौन नाकाम है, तो अल्लाह ही बेहतर जानता है।
हम्म।
उन पैमानों पे आप पूरे उतरते हैं।
आपने बताया कि सिक्स्थ क्लास में आप थे तो आपने ड्राइव करना शुरू कर दी थी, और आपके घर का माहौल भी ऐसे ही था कि शायर आते थे, अदीब होते थे, राइटर्स का एक माहौल था।
लेकिन हाँ हाँ नहीं, वो तो हमारा लायलपुर पूरे का माहौल ऐसा था। और मैंने जो शुरू की थी वो चोरी की थी।
हम्म।
मैं चाबी निकाल के मेरे एक दो दोस्त, तो उनमें से एक माशाअल्लाह वो भी कनाडा में है, हफीज़ खान पंजाब यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट थे वो, जावेद हाशमी उनका सेक्रेटरी होता था।
हम्म।
तो वो चोरी गाड़ी निकाल के, जो बच्चे आजकल भी ये हरकतें करते हैं, उस ज़माने में ट्रैफिक ही कोई नहीं थी तो इसलिए महफूज था, लेकिन शरारतन करते थे।
हम्म। हम्म।
छठी में तो इजाज़त पढ़े लिखे माँ बाप तो नहीं देते, तो मुझे भी नहीं थी। मैं नहीं वे
हाँ सर, ये जब आप इतनी सारी चीज़ों का जिक्र किया है, खुशी, आपने कहा था ये तो हकीकत देखते ये तकलीफ़ पहुंचती है और आप बयान करते हैं, खुश किस बात पे होते हैं? कोई खुशी का मंज़र आपको लगता है कि
मैं देखो, मेरा जो भी हल्का है बाबा सबको पता है, मैं घर से नहीं निकलता, मैं अपने घर में भी नहीं जाता।
अब बुशरा ने देखा, I live in a basement.
हम्म।
हम्म।
Basement में एक ड्राइंग रूम है, एक डाइनिंग रूम है, एक मेरी लाइब्रेरी है,
हम्म। हम्म। हम्म।
दो बेडरूम्स हैं, कोई दोस्त वोस्त आ जाए, ठीक है,
हम्म। ठीक है।
और दो मुलाजिम मेरे साथ नीचे होते हैं। शाम को वो भी हफ्ते में चार पाँच दिन, हर रोज़ नहीं, चूँकि शाम को अगर मेहमान आ गए तो ज़ाहिर है फिर फैमिली का उन बच्चों के साथ गपशप घंटा एक लगाई।
हम्म। हम्म।
I don't go upstairs, मैंने कहाँ जाना है, मैं तो अपने घर में नहीं जाता।
हम्म।
जब मैं बेलीपुर वाले अपने फार्म हाउस पे था, मैं ऊपर से नीचे नहीं आता था। वहाँ मेरा जो बेडरूम है उसमें बहुत बड़ा ड्राइंग रूम उसके साथ था, उसके साथ एक किचन था, उसको सारा दोस्त आप आए ऊपर बैठे गपशप लगाई, ख़त्म हो गई बात।
हम्म।
तो जब हम बात करते हैं,
मैं अके मैं मुझे किताबें या चंद प्यारे दोस्त, हर बंदा दोस्त नहीं, मैं दोस्त बनाता ही नहीं, और तन्हाई सोचना, but these are the little pleasures.
हम्म।
या अपने बच्चों को देख के द वे माशाल्लाह दे आर ग्रोइंग, अल्लाह इनके नसीब अच्छे करे, इनको राइट रॉन्ग की तमीज़ जो सिखा सकते थे वो सिखाई है।
हाँ।
तो बस और क्या खुश होने वाली बात इसमें, तो कोई क्या क्या खुशी, हैरानी होती है बाज़ औक़ात मुझे। हम seventy plus and good health, मुझे कोई अब तक प्रॉब्लम नहीं हुआ। मेरी आखिरी दुआ सोने से पहले यही होती है कि अल्लाह पाक पीसफुल एग्जिट, पीसफुल और पेनलेस।
हम्म।
मेरा कोई पिछले दिनों अमजद इस्लाम अमजद की डेथ हुई कुछ अर्सा पहले, फिर मेरे एक दोस्त सरदार रजब पिताफी, तो मुझे दुख के साथ एक राहत भी महसूस हुई, यार रात को सोया उठा ही नहीं।
हाँ।
तो इस तरह क्या उनको खुशी बुशी, क्या ज़िंदगी बस ठीक है।
नात भी लिखी आपने, नात।
हाँ ना तो एक ही लिखी, मैं चूँकि पेशावर नहीं हूँ, मैं तो रमज़ान के जब प्रोग्राम देखता हूँ इतने इतने वो आई लैशेज़ पहन के बैठ के तो रो भी रही होती हैं, किसी ने वो बग़ैर जूतों के वो गंदे गलीज़ पाँव लेके बैठा वो कर, ये अजीब व गरीब, मैं परवरदिगार ये क्या हो रहा है?
अच्छा।
अगर हम इतने ही दीनदार लोग हैं तो इतना भूखना क्यों है यहाँ? वो ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, it's fine, everything is fine, good, no complaints at all. तकलीफ़ ये है, ये मुल्क अगर मैं ये बिल्कुल देखो बात सुनो, ये जो इस्लाम के बारे में इनको ए बी सी नहीं पता, कोई बरकत का तसव्वुर उसको मतलब ही नहीं पता था, वो लड़की थी बेचारी बोले जा रही थी।
हम्म। हम्म।
इसी तरह इस्लाम में जब बराबरी का तसव्वुर बताया जाता है ना, बिल्कुल गलत।
बराबरी कैसे हो सकती है? पैगंबरों के साथ बराबरी हो सकती है? आप तो किसी वली अल्लाह के बराबर नहीं हो सकते। मैं रफ़ी हो सकता हूँ, मैं आइंस्टाइन हो सकता हूँ।
हम्म। नहीं,
इंसानों के दरमियान बराबरी की बात करना एक अहमकाना बात है। इंसानों के दरमियान बराबरी है तो किस मामले में? ऑक्सीजन आपको भी चाहिए, मुझे भी चाहिए, आपके पीछे बाहर जो चौकीदार है उसको भी चाहिए, भूख उसको भी लगती है, आपको भी और मुझे भी।
मुझे भी चाहिए, सबको लगती
मेरे तन पे भी कपड़ा को डिसेंट चाहिए, साफ सुथरा, मैला कुचैला। मेरे बच्चों को भी तालीम चाहिए, उसके बच्चों को भी, सबके बच्चों को। बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी, उसके सर पे भी छत चाहिए, मेरे सर। बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी के हवाले से आप बराबर हैं।
बराबर है।
अदरवाइज मैं गालिब हो सकता हूँ, मैं कोई बेवकूफ़ हूँ, अहद ही ख़त्म हो गया है। कोई मुरीद आज बताए हैं आज, कोई अहमद नदीम कासमी है, कोई नासिर काज़मी है, कोई अहमद फराज है, बंजर बांझ फर्क काम।
हाँ।
इंसान बराबर नहीं होते, फजूल बात। ये है रिक्वायरमेंट के हवाले से। मुझे भी भूख लगती है यार, मुझे भी आर्सेनिक वाला पानी ना दो, इस हवाले से। तो ये बाकी सब हमारे यहाँ दीन का मफहूम, जितनी तबलीग, जितने भाषण, जितने खुतबे, जितने लेक्चर और जितने हुलिये यहाँ पाए जाते हैं ना, ये तो जन्नत होना चाहिए, इससे तो जन्नत होना चाहिए। लेकिन यहाँ ख़ुदकुशियाँ, चोरियाँ, डाके, हरामकारी, बदकारी, रिश्वत, कमीशन, किक बैक, कोई शर्म हया भी नहीं।
तो ज़माने की जो इतनी तल्ख,
एक तो होता है ना कि बंदा को भरम, एक राशि अफसर है, वो कहता है अच्छा रिटायरमेंट के बाद मैं आहिस्ता आहिस्ता पर निकालूंगा, तो इतनी बेशर्मी हो गई, बेहयाई हो गई। लोग और कैमरास के सामने बैठ के बात करते हैं कि भाई अगर मेरे असासे मेरी इनकम से ज़्यादा है तो भाई किसी को क्या तकलीफ़ है, अंदाज़ा लगाओ।
<laughs>
तो ये जो ज़माने के इतने तल्ख हक़ाइक़ हैं, इनमें आपको क्या लगता है कोई उम्मीद है, कोई उम्मीद की किरण हो?
लेकिन बात सुने, ये भी यहाँ भी ये जो अनपढ़ किस्म के लोग हैं ना, जाहिल पेशावर, कि मायूसी कुफर है, बकवास करते हैं।
हम्म।
जुमला क्या है? अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो।
हम्म।
अच्छा, मायूस मत होने का मतलब क्या है? उसकी कुछ शराइत हैं, वो पूरी कर, फिर मायूस ना हो। मायूसी तेरे नज़दीक से नहीं गुजरेगी। शराइत। अच्छा, जन्नत, अल्लाह पाक ने अगर जन्नतें बनाई हुई हैं तो दोज़ख भी तो है।
अब मैं दुआएं मांगूं, कैसा कैसा चोर और बदकार नहीं पकड़ा जाता है एतकाफ़ में। ये अब मैं रास्ते में मेरे ड्राइवर ने मुझे बताया, क्या है ये
हम्म
मायूसी और ये वो हालात के मुताबिक क्या है?
हम्म
आपका क्या ख्याल है कि जब हलाकू ने रौंदा बर्बाद किया है बगदाद को, लोगों को उम्मीद की किरणें, यहाँ हर बंदा उम्मीद की किरण बेच रहा है, रीज़न एक नहीं देता। मैं किस बात की उम्मीद करूं भाई, किस बात पे? मतलब I I need to have a reason.
कोई कोई उसकी हाँ हाँ बुनियाद होनी चाहिए उसकी।
Quran की बहुत बड़ी तालीमात, अजीम तरीन तालीमात में से एक ये है तफक्कुर, तदब्बुर, सोच विचार।
हाँ जी।
हम्म,
I have to have a reason भाई।
बिल्कुल,
तवक्कुल का नहीं पता।
हम्म
मीनारे Pakistan से छलांग मारोगे तो तवक्कुल वहाँ तो तवक्कुल तुम्हारा, फिर वो जो प्रोग्राम में कहा था उसने, हमारे उसने शेर अफजल ने, तो प्रोग्राम तो बढ़ गया ना। तवक्कुल उस पर करके तो एक साहबी फिर रहे थे, हुजूर ने पूछा भी काम पे नहीं गए, तो उन्होंने कहा कि हुजूर मुझे एक काम याद आ गया है, कोई इस तरह की बात। तो आपने कहा कि अपनी भेड़ बकरियों को, यही दो चार प्रोफेशन थे, वो वो उन, उन, उनकी निगरानी के लिए कोई है। उसने कहा नहीं मैं अल्लाह तवक्कल। हुजूर ने कहा जुमला सुनो, इतना आलीशान आदमी और उम्मत। उन्होंने कहा वहाँ भेड़िए भी अल्लाह के तवक्कल पे फिर रहे हैं, भाग।
सुभान अल्लाह, बिल्कुल सही बात,
भेड़िए भी अल्लाह के तवक्कुल पे फिर
हाँ,
सुभान अल्लाह।
तो मतलब तवक्कल का मतलब है कि मजबूत रस्से से गहरा किला खोद के अपना जानवर की हिफाजत, उसके बाद जब अपनी तुम एफर्ट का अखीर कर चुको फिर उसको आवाज़ दो।
हम्म,
भरपूर कोशिश के बाद,
हाँ,
बिल्कुल बिल्कुल सही,
भरपूर कोशिश के बाद है।
इनका क्या बनना है, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं।
भरपूर कोशिश।
मैं कहा मुझे कहते हैं कि बड़ा डिप्रेशन होता है, मैंने कहा होता रहा, मैंने ठेका लिया हुआ है। ओ भाई मैंने तुम्हें रिलैक्स करने का ठेका लिया है, मेरा तो एग्रीमेंट और है, मेरा जिस इदारे में मैंने काम किया है मैं अपनी अकल समझ बूझ के मुताबिक अपनी टर्म्स पे करता हूँ, वरना नहीं करता, ख़त्म हो गई बात, कभी किया ही नहीं। जो चीज़ मेरे अपने ज़मीर के ख़िलाफ़ है, मेरी अपने फहम के ख़िलाफ़ है, या तो कायल करो, कहने को है कुछ नहीं।
हम्म अच्छा हसन साहब, ईद के मौके पर हैं, लाहौर आपकी ज़िंदगी यहाँ पर गुजरी, नशीब व फ़राज़ उतार चढ़ाव सारे के सारे देखे, पुराना लाहौर भी देखा, आज का लाहौर भी देख रहे हैं, पुरानी ईदें भी देखी हैं, आज की ईद भी देख रहे हैं। कुछ पुरानी ईदें याद आती हैं उस वक्त की ईद में और आज की ईद में?
हाँ, वो मासूम थी, वो सादा थी, वो बेज़रर, उनमें दिखावा नहीं था।
झूठ, मुनाफ़क़त, गंदगी, गलाज़त नहीं थी। भोले भाले लोग थे। मुझे कल किसी ने पूछा है कि नुसरत फ़तेह अली का बचपन हमारे घर में ही गुजरा है। हमारे बुज़ुर्गों के पुरखों के ताल्लुकात जालंधर से थे, सदियों पे मुहीत थे। भोले भाले होते थे। हमारा घर था सर्कुलर रोड पे, लायलपुर की, वो बहुत बड़ी सड़क है। तो उसका, उस सड़क की तो दुनिया और थी, लेकिन हमारे घर की पिछली खिड़कियाँ खुलती थीं गलियों में,
गलियों में
उन पे पाबंदी थी। मैं जब सातवीं आठवीं में गया ना तो मैंने वायलेशन की पहली बार। मैंने कहा देखूँ तो सही पीछे क्या है। It was banned.
हम्म।
वो गलियों का जाल, उसकी अपनी एक दुनिया, कॉरपोरेशन के नलके, गलियों की दुनिया और मुझे बड़ी फैसिनेट की। उन गलियों में आया करते थे कुछ लोग, वो पता नहीं वो चीज़ें चूज़ें पकड़ के, वो रोज़ेदारों पता नहीं सैरी कर लो,
वो बजाते थे, पतीले
ढोल बजाते
ढोल, इस इस तरह के।
बजाते थे।
थे।
हाँ, और वो ज़माने इस तरह के थे कि मुझे यूनिवर्सिटी में आके पता लगा कि मैं कौन हूँ। मुहर्रम में हम लगता था हम शिया हैं, आम दिनों लगता था जी सुन्नी है जी, फलाने हैं, टमकाने हैं, वो पता नहीं ख़त्म हो रहे हैं, अब लंगर भी चल रहे हैं, वो सबील भी लगी हुई है, ये सारा वो सारे काम ही कर रहे हैं। मुतमव्वल लोग जो थे वो हर इस तरह का जो इवेंट था उसको इसी तरह मनाते थे। अब अजीब सा लगता है मुझे। रमज़ान सादा था, खूबसूरत था, उसमें एक थ्रिल होती थी। हमें साल में हम छः बहन भाई हैं, सर्दियों और गर्मियों में शॉपिंग कराई जाती थी। सर्दियाँ शुरू होने से पहले, गर्मियाँ शुरू होने से पहले कपड़े जूते उनके मखसूस होते, और बाकी दो जो शॉपिंग्स होती थी वो ईदों पे होती थी।
हम्म, ठीक है, पहले, ठीक है, चार हो गए
ठीक है, उसमें नए जूते ये सारा, और वो दुम्बे छतरे हाँ। कोई इस तरह के कर करा के। मेरे वालिद को जानवर रखने का मुझे भी है बहुत। बेलीपुर में तो पूरा ज़ू था हमारा, अब नहीं है, बेलीपुर है लेकिन वो ज़ू के लिए एक टच चाहिए। मैं तो कहता हूँ लोगों को कि इस मुल्क के हुक्मरान इतने ढीठ और बेशर्म हैं, ये उतना भी नहीं करते जितना एक पेट्स रखने वाला आदमी अपने जानवरों के लिए करता।
अपने जानवरों के लिए करता
मैंने कबूतर, मोर, कूंजें, कुत्ते, घोड़े सारा, मैं दिन में दो बार नीचे आता था सिर्फ ये चेक करने के पानी इनका साफ़ सुथरा है, दो बार चेंज हुआ है, एक चक्कर सुबह एक शाम। इनका दाना, इनका कबूतरों का बाजरा, फलां का, घोड़ों का, गाय भैंसों का चारा शारा हर, और वो कुंडियाँ कुनालियाँ जो भी है वो सब साफ है। नहीं ये वो बेशर्म तबका है, ये वो भी नहीं करता। इन्होंने देखा हुआ है, आप आना मेरे बेसमेंट में ओपन टू स्काई एरियाज हैं, वहाँ भी मैंने बर्ड्स रखे हुए हैं, पौधे रखे हुए हैं। लोगों के पौधे बाहर मुरझा जाते हैं, मेरे बेसमेंट में नहीं मुरझाते। तो ये इतनी देखभाल भी नहीं करते, ये इतने बदबख्त और मकरूह लोग हैं। जो गैर मुल्की हुक्मरान हैं मुहज़्ज़ब दुनिया के, वो कोई फरिश्ते नहीं हैं, वो बस अच्छे इंसान हैं, दे फील रिस्पॉन्सिबल। जब बाद हमने खैर तो ईदें मासूम थीं, लेके फिर रहे हैं तो my father was a very strict man, बहुत ज़्यादा।
ईद
उनकी गाड़ी का जो मोड़ मुड़ते थे ना, वो सड़क के ऊपर लाइट आती थी तो बच्चे सब कुछ छोड़ छाड़ के भाग जाते थे। तो उनको हालांकि नापसंद था, लेकिन वो रोकते नहीं थे। वो दुम्बे लेके भी सड़क पे घूम रहे हैं बस ये।
हम्म हम्म।
अच्छा, उस दिन पॉकेट मनी या ईदी कह लो ज़्यादा मिल जाती थी, मतलब वो सिर्फ माँ बाप ही तुम रूटीन में देते हैं ना पॉकेट मनी वगैरह, वो ईदी पे को जो आए गए ये वो को फुफियाँ तो फलाना टमकाना, कोई बड़े वो बड़े पैसे इकट्ठे हो जाने, थ्रिल उसकी कि जी।
ईदी। ईदी का क्या करते थे आप? जब ईदी की जो खुशी होती वो तो होती।
ईदी का यार कुछ याद नहीं। मैं हाँ बचपन में दो चार इमारतों वाली बातें हैं। मैं बचपन में सोचा करता था कि मेरे माँ बाप बहुत बेवकूफ़ हैं, इन्हें सवेरे उठ के दही भल्ले खाने चाहिए, ठीक है, ये क्या चावल तो रोटियां तो सालन, इनको और कुछ समझ ही नहीं है। दोपहर को चाट खाएं, शाम को गोलगप्पे खाएं, या as a child I used to think ये यही खाने को बेहतर लगता था ना।
hmm. ठीक हो गया। एज अ चाइल्ड ये ईदी के साथ।
अच्छा, मैं बचपन से, मेरे वालिद भी, मैं गोश्त खोर था, मैं और कोई चीज़ खाता ही नहीं था घर में। तो ये होता था कि जी बाहर जाएं तो फिर यही गंद बला,
ये जंक फूड, गोलगप्पे, दही भल्ले।
हाँ मतलब ये, हाँ इसी तरह की चीज़ें, चाट, मीठा मुझे पसंद नहीं, मैं नहीं, मैं
मीठा आपको नहीं पसंद, लेकिन मोहम्मदा जो है आपकी बेटी हमारी colleague बहुत मज़े मज़े के मीठे बनाती है।
हाँ I know, नहीं नहीं वो I know, but मेरा प्रॉब्लम है, मैं राइट फ्रॉम द चाइल्डहुड मैं दूध गिरा दिया करता था।
हम्म।
मेरी अम्मी अल्लाह बख्शे, उनको पता था कि चीनी सवाल ही नहीं पैदा होता, बड़े उन्होंने टोटके लगाए दूध में, को पता नहीं इलायचियाँ डाल दो, मैं कहता मुझे इससे बदबू आती, मीठा महसूस होता है, फीका दूध मैं गिरा देता था।
हम्म। यानी आपने चीनी का इस्तेमाल कभी नहीं किया?
नहीं, बहुत कम, बचपन में तो सवाल ही नहीं पैदा होता,
बहुत कम। हम्म,
हम्म
सवाल ही नहीं पैदा होता,
अच्छी बात है।
हम्म।
लेकिन वो ये फेवरेट चीज़ें थी बचपन।
तो ये तो बड़ी अच्छी बात है, आपने मीठे का इस्तेमाल नहीं किया थ्रू आउट
दही भल्ले, गोलगप्पे।
घर में हमारे इजाज़त नहीं थी बाहर से कोई चीज़ आने की, एक जालंधर का था कबाबिया, उसको महीने में एक आध बार बुलाया करते थे, ये तिक्के कबाब वगैरह बना, ये इन चीज़ों का गंद बला का ये शौक़ था।
लाइफ।
और पैसे चूँकि वो एक डेढ़ महीना ख़त्म ही नहीं होते थे हमसे।
हम्म तो आपने अपनी जो डाइट है, फूड इनटेक कैसी रखी हुई है?
मेरी मैं I am one meal a day man. आप हाँ मोहम्मद से पूछना, मैं दिन में एक बना ना ना सुबह उठ के चाय या कॉफ़ी का एक मग,
ब्रेकफास्ट नहीं करते आप?
हम्म।
एक बॉइल्ड एग, और उसके बाद मैंने चूँकि तीन दवाएं खानी होती हैं इसलिए थोड़ा सा ड्राई फ्रूट, बाकी सारा दिन।
हम्म और ईद पे सवैयाँ पहले खाते हैं या किताब पढ़ते हैं, अखबार पढ़ते हैं या नहीं?
ईद में नहीं नहीं कुछ नहीं नहीं बस वो ऐसे ही है रूटीन में, कोई दोस्त अहबाब आ गए या पढ़ते रहे या वो या लेटे रहे, लेट के सोचते रहे फजूल।
ईद पे क्या माहौल होता है? तो ईद पे किसी ख़ास शख्सियत से हमेशा मुलाकात करते हो आप? कोई ऐसी ख़ास शख्सियत?
नहीं मेरी ज़िंदगी में मैं जाता ही नहीं कहीं,
किन लोगों से मिलते हैं
जा
मैं आउटगोइंग हूँ ही नहीं, मैं शुरू से नहीं हूँ।
जिनसे आपको खुशी महसूस होती है? बिल्कुल भी नहीं आपको।
जवानी में भी मेरे मैं ताल्लुकात वगैरह के मामले में मैं नहीं ज़्यादा, कतन नहीं, मैं सोशलाइज़ करने वाला आदमी नहीं हूँ, क्योंकि लोग मेरी समझ में नहीं आते, सच्ची बात है।
हाँ जी।
मुझे जब तक वो बंदा क्लिक ना ना करे,
हम्म।
मैं उसके साथ बैठ के मतलब मुझे बेजारी होती है।
कुछ म्यूज़िक से के साथ भी वक्त गुजरता है?
बहुत कुछ नहीं, म्यूज़िक बहुत मेरी बहुत बड़ी कमज़ोरी है।
अच्छा अच्छा,
मैंने गीत भी मूवीज़ के लिए लिखे हुए हैं।
हाँ,
मेरी मेरा दीवान है पिछले पहर का चांद, वो बल्कि एक तो बड़ी फिल्म बड़ी सुपर हिट हुई थी सुल्ताना डाकू, बाबा चिश्ती उसके म्यूज़िक डायरेक्टर थे, नूर जहान मलका तरन्नुम जो हैं उन्होंने वो गाने गाए, और नीलो और सुधीर, ये अपने ज़माने के टॉप स्टार्स थे।
सुधीर, लाला सुधीर, हाँ,
ये उसमें तो शायरी मौसीकी ये तो इंसानों वाले काम है,
तो शायरी
किसको ज़्यादा सुनते हैं?
कोई नहीं, मूड पे डिपेंड करता है। मसलन मैं वॉक के लिए जाता हूँ, मेरे घर के साथ ही पार्क है, चार मिनट की वॉक है, तो हर राउंड के बाद या आप यूँ कह लें कि हर किलोमीटर के बाद I take a break, उसमें मैं थोड़ा अपना वर्कआउट करता हूँ और साथ मेरे अतर मेरा रिसर्चर है SAMAA में मेरे ब्लैक एंड वाइट का, तो मैं सेल फ़ोन रखता नहीं हूँ ना मुझे चलाना आता है, तो उसको मैं कहता हूँ लगा यार कोई बस वक्त जो मुझे लड़ जाए, हाँ
अच्छा, मूड पे। अच्छा, हम्म। हम्म, जो लड़ जाए।
जो मूड पे बस जो सही हो गया।
जी, मुकेश साहब को, सलीम रज़ा का, मेहदी हसन का,
हम्म
हम्म,
हेमंत कुमार का, जो ध्यान में आ गया बस।
तो शायरी की जब बात करते हैं तो पहली शायरी की आमद कब हुई? पहला शेर आपको याद हो अपना, कैसे लिखना शुरू किए?
वो यार मेरे वालिद के होते थे एक मेरे वालिद का बड़ा मजलिस लगा करती थी घर में, बूढ़ों पे, उस ज़माने में बूढ़े होते थे, बाहर बैठे, लॉन शॉन नहीं था घर में से, बहुत बड़े बड़े घर, बहुत बड़ा लॉन शॉन कर, पुराने हिंदुओं के घर।
हम्म।
तो वो तालिब जालंधरी, उनके नाम पे मैंने सड़क भी रखवाई है वहाँ। वो जालंधर के जानने वाले लोग मेरे वालिद के पास बड़े आया करते थे, मजलिस लगती थी। ये पेजी के जो वालिद फ़तेह अली ख़ान साहब, हम चाचा चाचा फ़तेह उनको कहते थे, वो शाम को
हम्म।
जी जी।
ये सारे हमारी तरफ इकट्ठे हो जाते थे। तो वो तालिब जालंधरी साहब ने मुझ पे कोई नज़म लिखी जो छपी नवाए वक्त में। तो I was a student of fifth six class. तो वो वहाँ से मैंने कहा अच्छा मज़े का काम है। फिर हमने वो अटकल पच्चू लड़ाने शुरू किए। फिर एक लोकल अखबार था, उसमें छपना शुरू हो गया। वो अल्लाह पाक ने वो रिदम अल्लाह देता है ना, बंदे ने क्या सीखना होता है। ये जो शायरी का जो वज़न ये वो वगैरह का जो होता है ना, ये ऐसा सच को स्कूल तो नहीं है।
हाँ,
तो इस तरह ही करते करते बस।
कुछ याद है आपको अपना पहला शेर या शायरी,
कोई पसंदीदा, कोई शायरी
नहीं, पहला शेर मुझे नहीं याद
नज़म वगैरह?
पसंदीदा, कोई भी अगर आपको अपना लिखा हुआ बहुत पसंद।
नहीं, वो उसमें ना बेटा ये बड़ा मुश्किल काम है, बहुत।
अच्छा,
ये बिल्कुल ऐसे ही है कि आप किसी बहुत खूबसूरत बहुत आलीशान बाग में जाओ, फूल लगे हों और आपको कहो को, कोई कहे कौन नहीं, मैं ये अहमी अहम को तरह कह देते लोग गुलाब, गुलाब क्या है, हर फूल बहुत खूबसूरत है, उसकी
<laughs> कोई एक
हम्म।
एक अपनी दुनिया।
नेचर अट्रैक्ट करती है आपको,
सुबहान अल्लाह। मैंने कहा जिस आदमी ने बेसमेंट में कबूतर रखे हों और जिसके बेसमेंट में पौधे हों, तहखानों में पौधे सुने कितने के सुने हैं आपने, तो उसका नेचर के साथ ये मेरा तो रोमांस है। मौसीकी, शायरी, नेचर। तो हमारा ये जो मोहम्मदा को जो घर गिफ्ट किया है, आप देखना उधर घर की तामीर शुरू हुई है, उधर मैंने प्लांटेशन शुरू कर दी।
वेरी नाइस, माशाल्लाह,
अब जाके देखो आप, ज़मीन सेक्रीफाइस की, वहाँ कोई मेरा ख्याल है कि तीस फुट चालीस फुट का होगा सुंबल का, मैंने कहा ये भी नहीं काटना। वहाँ अमलतास का था, मैंने कहा इसको भी नहीं छेड़ना, दरख्त कोई नहीं छेड़ना, हम अपना नुकसान कर लेंगे, दरख्त नहीं काटना। बेलीपुर में मेरे अपने हाथ के लगे हुए दरख्त, वो तो पता नहीं अब चौबीस पच्चीस साल हो गए हैं, अस्सी अस्सी फुट के दरख्त हैं वहाँ।
बहुत अच्छी बात,
मैं वहाँ मैं सुस्त आदमी हूँ, काम शाम नहीं मेरे से होता, लेकिन when it comes to gardening और ये और वो
सही है।
ये ये इसका आपको शौक है शदीद।
बहुत।
बहुत। हमारे घर में तो सैलेड या लीमू शीमू इस तरह की चीज़ें हैं, बिल्कुल।
अच्छा, कुछ सोच आती है जब आप देख रहे होते हैं फूलों को सब्ज़?
सुभान अल्लाह,
हाँ, ये यानी कि आपकी तफरीह है ये।
पता नहीं क्या है, मुझे नहीं पता। मैं रिलैक्स करता हूँ।
अच्छा,
हम्म पीस पीसफुल।
मैं मतलब शायरी, मौसीकी, ये तीन चार चीज़ें मेरे बेसमेंट में फव्वारे भी लगे हुए हैं, ये पता नहीं इतने गौर किया कि नहीं
हम्म, ठीक है।
मैंने देखे हुए, मैंने आपके बेस में बहुत प्लांटेशन भी देखी थी, ग्रीनरी ग्रीनरी थी।
किया। अच्छा, वो मोहम्मद के घर में पानी, परिंदे, पौधे,
हम्म
पानी, परिंदे, पौधे, तीनों पे ट्रिपल पी,
इत्तफाक है, और पुराने दोस्त,
इत्तेफाक है, पुराने दोस्त। हम्म
ये तीन चार चीज़ें जो है ना, ये मुझको ना, हाँ हाँ हाँ,
ये चार पी आ गए हैं, पुराने दोस्त, पानी, पौधे, परिंदे, ये
हम्म
ये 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 चीज़ें ना मुझे ज़िंदा रहने पे उकसाती हैं और
तो सारे आपके पास है ना।
अच्छी बात है।
मुझे सस्टेन किए हुए हैं। ये ऑक्सीजन, खाना, पानी, बुनियादी ये ज़रूरतों के बाद अगर कोई है ना, तो ये ये एक
हम्म,
तो हसन साहब ये बताएं, आप नेचर के करीब हैं, पुराने दोस्तों के साथ आपका गहरा ताल्लुक़ है, और तो और परिंदे, इन सब से मतलब बहुत एक अच्छा माहौल आपने रखा हुआ है, मेंटेन्ड और कंसिस्टेंसी के साथ। तो जब हम पुराने दोस्तों की बात करते हैं तो क्या ईद पे भी आप उन्हीं पुराने दोस्तों के साथ अपनी ईद गुजारते हैं, मुलाकातें करते हैं?
बेटा ये ज़िंदगी बड़ी है जी, कुछ बिखर गए, कुछ बिछड़ गए। बिछड़ गए जो मेरे, I have lost a lot of friends पिछले पाँच सात साल में, तो जैसे ख़ज़ां में पत्ते झड़ते हैं ना, इस रफ्तार से मेरे दोस्त का मुँह है, ने गलत रग पे हाथ रख दिया।
हम्म
कुछ बिखर गए। अभी मैंने दो नाम लिए हैं, दोनों ही बाहर हैं।
हम्म दोनों बाहर हैं।
हफीज़ खान मिसिसागा में, टोरंटो के पास, सुलूद रानी का मैंने जिक्र किया, दोनों बाहर। ये अब यहाँ दोस्त बहुत कम।
तो जो बिछड़ गए हैं और जो नहीं रहे, उनमें से कोई जो सबसे ज़्यादा याद आता हो और दिल के करीब हो?
बिखर गए हैं वो बाहर हैं,
ये भी फूलों वाला ही सवाल है।
फूलों वाला हिसाब।
हम्म
ये ऐसा ही है कि औलाद में मोहम्मदा पसंद है, हातम पसंद है, हाशिम पसंद है, नहीं, ये इट्स डिफ़िकल्ट। उस बस अपना, जैसे मैंने नहीं ज़िंदगी में कोई बंदा देखा जो ये कहता हो कि मैंने सवाए इस चीज़ के कुछ नहीं खाना।
हम्म
अच्छा, मैंने आपको बताया बचपन में मैं गोश्त के अलावा सिर्फ दो तीन चीज़ों को मैं टॉलरेट करता था। सब्जियों में आलू, दाल में सिर्फ माश की, लेकिन राइट फ्रॉम द चाइल्डहुड दो कमज़ोरियाँ थी, मेथी और साग सरसों का।
पसंद था।
हाँ, लेकिन रोज़ तो नहीं है आप कहो कि मैं ना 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 हो नहीं सकता।
हम्म
हर दोस्त का एक अपना जायका है, एक अपनी खुशबू है, और हर ताल्लुक की होती है।
हम्म,
मेरी वालिदा अल्लाह बख्शे बहुत ही सॉफ्ट, वालिद अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, was a very hard, highly educated, very very well dressed man. तो लेकिन डायमेट्रिकली ऑपोजिट, अम्मी जितनी सॉफ्ट थी
हम्म
वालिद मेरे उतनी बिल्कुल।
सख्त है
तो आप वालिद पे गए या अम्मी पे? क्योंकि आप सॉफ्ट स्पोकन भी हैं जब देखा जाए, और फील्ड में देखें तो आप
नहीं, मैं मैं दोनों का बड़ा भैड़ा किस्म का ब्लेंड हूँ।
इंतज़ार
नहीं, मैं दोनों एक्सट्रीम्स पे हूँ।
दोनों एक्सट्रीम्स पे हैं।
मैं जब मेरी सॉफ्टनेस होती है वो आखिरी दर्जा है,
हम्म
और जब मेरा दिमाग उलट जाए वो वो फिर वहाँ वो फिर मैडनेस तक चला जाए।
तो वो फिर एक अलग लेवल है। और बच्चों में से कोई आप पे गया है, कोई जो आपके जैसा बनना चाहता हो, राइटर?
मेरे अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों में जो अभी जस्ट एटीन, उसकी मुझे पूरी तरह भी समझ नहीं आ रही, उसका नाम है हाशिम। हातिम मेरा तकरीबन रेप्लिका है, मोहम्मदा का भी मोरलस वही हाल है। मतलब हातिम से आप इस बात की तवक्को आप सोच भी नहीं सकते कि ये गलत बात करेगा, झूठ बोलेगा, सवाल ही नहीं पैदा होता एक लम्हे के लिए नहीं।
अच्छा।
मेरे वालिद ने मेरी वालदा को एक बार कहा था, उन्होंने कहा कि जी आप ये तो करते हो तो फिर ये जब यूँ होता है तो यूँ। उन्होंने कहा मुझे इसके सच बोलने पे एतराज़ नहीं, ये जितनी ब्लंटली और ढिटाई के साथ सच बोलता है मेरे बारे में,
शिद्दत के साथ
हम्म
उस पर गुस्सा आ जाता है। बच्चा थोड़ा सा तो आए बाएं शाएं करता कहता हाँ ये हातिम का बिल्कुल ये डिसिप्लिन बहुत अपना वो। हाशिम के बारे में थोड़ा कंफ्यूजन मुझे कभी कभी लगता है कि मैं सच्ची बात।
अभी आप देख रहे हैं, परख रहे हैं कि वो किस फील्ड में जाएगा।
हाँ, तो मोहम्मदा माशाल्लाह रेप्लिकास तो नहीं होते, लेकिन एक तो कोई सोबत का ज़ाहिर है, थोड़ी बहुत कोई तरबियत का होता है, तो बंदा बाप को औलाद से ज़्यादा तो कोई नहीं जानता ना, फैमिली से ज़्यादा चौबीस घंटे।
बिल्कुल।
आपके वालिद हसन साहब सख्त थे, आप अपने बच्चों के लिए सख्त हैं?
हाँ, बिल्कुल उलट। मेरा ख्याल है मुझ पर रिएक्शन हुआ अपने वालिद।
हम्म
I am very friendly.
तो यानी कि आप वालदा पे गए हैं ना, क्योंकि वो तो सॉफ्ट स्पोकन थी।
नहीं, वहाँ या शायद रिएक्शन है। मैं जो बात आपने की है ये, ये बड़ी मजबूत बात है कि मैं शायद वालदा पे, लेकिन वालदा में चूँकि हार्डनेस थी नहीं, मैं बहुत रफ़ भी हूँ, यानी मैं दोनों, मैंने बच्चों के मामले में वो उस तरह का मार्शल लॉ नाफिज नहीं किया जो बचपन में मैंने किसको मिलना है किसको नहीं मिलना, कब जाना है, कब ये करना है।
हम्म।
हम्म।
हमारे वो बिल्कुल जैसे Pakistan मिलिट्री एकेडमी का आप सुनते हो ना, मैं भी वहाँ नहीं रहा, मैंने भी सुना ही है, इस टाइप का था।
हाँ ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
झूठ का तसव्वुर है ही नहीं, तरबियत का ही ना। मेरे वालिद में और ये इस तरह का ना, सख्त मिजाजी फलाना टमकाना।
हम्म।
तो he was a chain smoker, I am a chain smoker. आपके प्रोग्राम के लिए सबसे बड़ी कुर्बानी मेरी ये है कि मैंने अभी तक सिगरेट नहीं लगाई।
यानी कि हमारा एक्सक्लूसिव प्रोग्राम है जिसके लिए आपने कुर्बानी दी है।
तो और बड़ा बेनियाजी का, I used to steal money, ये भी किया हुआ है, but not for too long, कुछ
हाँ। हम्म। हम्म।
Of course, of course.
अरसे के लिए ना।
हाँ जी।
तो पहले डरते डरते पाँच का नोट निकाला और सोच रहा हूँ कि आज पता लगे दो दिन बाद ना, फिर दस का, उस पर स्टॉप।
हम्म।
इस तरह फिर उनकी एक दो और चीज़ों के साथ टेम्परिंग, सिगरेट निकाला, सोचा उस ज़माने में वो आपने तो देखा नहीं होगा, आप तो बिल्कुल माशाल्लाह यंग हो, वो टिन होता था, तो उसमें होते थे सिगरेट्स, थ्री कासल इस तरह, उसमें से एक निकाला, नहीं पता लगा, फिर हौसला बढ़ा, फिर दो, इतनी हरमजदगी वगैरह, अदरवाइज गुंजाइश ही नहीं थी हमारे।
ठीक हो गया।
अच्छा
तब जब हम देखते हैं कि आप चूज़ी भी हैं और जैसे कहते हैं ना स्टर्न और रिजिड भी हैं, तो मोहब्बत कभी हुई या जो हुई कैसे हुई?
ये भी बड़ी अजीब व गरीब।
कोई ऐसा किस्सा वो ज़माना?
अब मैं आप आपको बताऊं कि बुशरा मेरे लिए ना बड़ा तारीख़ी, बड़ा खूबसूरत नाम है, मेरी एसोसिएशन है इस नाम से। देखो पचास साल बाद क्या याद आ रहा है मुझे।
हम्म।
एक मेरी क्लास फेलो थी बुशरा, अच्छा, last I saw her Quetta airport, पता नहीं याद भी नहीं कितने साल। फिर थी बुशरा रहमान, राइटर थी, वो मेरी बड़ी
राइटर।
हम्म।
बहनों की तरह। आ, उनके जो शौहर थे अब्दुलरहमान मियाँ, तो वो भी मुझे छोटे भाइयों की तरह, बच्चों की तरह ट्रीट करते थे, मुझसे बहुत सीनियर लोग थे। तो जब मेरे मेरे साथ जो हुआ वो मैं आपको बता देता हूँ दयानतदारी से, क्योंकि मैं ये नहीं कि सच बोलता हूँ, मैं कुछ सच गोल कर जाता हूँ,
बताएं बताएं।
<laughs>
झूठ नहीं।
हम्म।
कोई माँ ने ऐसा लाल नहीं पैदा किया जो मुझे झूठ पे मजबूर करे। मेरा कोई जन्नत दोज़ख का इशू नहीं है ना। झूठ या आप लालच के तहत बोलोगे या खौफ के तहत, ये दोनों चीज़ें मेरे अंदर नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि बंदा कोई सच जो है वो गोल कर जाए,
गोल कर जाए।
बिल्कुल सही।
ठीक है, इस हद तक मैं जाता हूँ।
देखो मेरा ज़ाती जो है बड़ा ही, आप जब मोहब्बत में मुब्तला होते हो तो आपको जेन्युइनली लग रहा होता है मुझे मोहब्बत हो।
हम्म, ठीक हो गया।
मैं जिन फेजेस से गुजरा हूँ ज़िंदगी में वो तो कोई नहीं बैठा ना, लेकिन जब वो फेज़ होता है एक, तो जब फेज़ ख़त्म होता है, बंदा पीछे मुलट पलट के देखता है ना जब, तो वो it comes back to you is a beautiful memory, but बंदा कहता है यार मैं क्या पागलपन था।
हम्म।
फिर एक स्टेज आती है, मेरा ही एक शेर है, मुकरना चाहूँ तो अपने से शर्म आए मुझे, मैं चाहता हूँ कि तू खुद ही छोड़ जाए।
आहा हा
वाह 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 वाह।
ठीक है
आ यहाँ पे देखिए शेर
मैं चाहता हूँ कि खुद ही
कि तू,
आ गया आपका शेर।
छोड़ जाए मुझे।
हाँ
<laughs> ये भी रास्ता दरवाज़ा होनी पड़ेगा आप।
हाँ अच्छा, शायरी मेरे आ, मेरे ये इसलिए भी हो गया कि मेरे यकदम हालात ना यूं से यूं हुए ना जब, तो जब मैं हॉस्टल में शहजादों की तरह मैं जब छोड़ छाड़ के लड़के आ गया घर से, उस ज़माने में मैंने जो कुछ फेस किया, आ, मैं वो बच्चा जो जजीरे में अकेला रह गया। I was only twenty one, अभी ट्वेंटी वन का नहीं हुआ था मैं। मैं वो बच्चा जो जजीरे में अकेला रह गया, खुद ही अपना बाप खुद ही अपनी माँ बनना पड़ा।
जजीरे। हाँ
वाह वाह वाह।
और एक और आप ये हैरत अंगेज़
हाँ।
प्लीज़ प्लीज़ फरमाइए फरमाइए।
बात होगी, मेरे पास ये भी ऑप्शन रहा एक ज़माने में कि या खाना खाना है, अगर बस पे जाओ तो खाना खा सकते हो, अगर रिक्शे पे जाओगे तो खाना नहीं खा सकते। भूख काट ली मैंने, मैंने मैं ज़िंदगी में।
तो मैं रिक्शे पे गया।
अच्छा, ये एक मामूली
हाँ।
मेहनत, बहुत मेहनत की है आपने, स्टॉल भी लगाया।
बधार बात है। दही भल्लों की रेड़ी, कारीगर पकड़े, कारीगर ढूंढे, सर्वेंट क्वार्टर एक किराए पे लिया।
हाँ जी,
ये बड़ा चूँकि आप लोगों को तो नहीं पता होगा, ये मिश्रा तो चूँकि बच्ची है, इसको पता होगा, बेटियों को पता होता है। आप लोग ये बड़ा खलारा होता है दही भल्ले बनाना, कमर्शियल तो
दही पल्ला हाँ जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
बड़ा बहुत, आप सोच में माश की दाल घुट रही है, फलाना हो रहा है, ये उबल रहा है, वो तो गंद है।
और आपने खुद मतलब अपने अर्ली ट्वेंटीज़ में बनाना बड़ी बात है।
तो वो मैंने फिर कारीगर ढूंढे, वो मॉडल टाउन अड्डा उस वक्त कहलाता था। ये जो पार्क शार्क है ये तो बहुत बाद में बना है, ये तो गुलाम जिलानी साहब
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ। इसका बस स्टॉप भी था मॉडल टाउन अड्डा।
गवर्नर थे, उन्होंने बनवाया हैं
बस स्टॉप था मेरा ख्याल मॉडल टाउन अड्डा।
ना। बहुत खूबसूरत बात की है।
हाँ जी हाँ जी, बस स्टॉप था।
एम टी बी एस चला करती थी मॉडल टाउन में, मॉडल
हाँ।
हम्म,
टाउन बस सर्विस।
हाँ।
तो वहीं वहीं दुकानें थी। ये जो मार्केट्स है ना आज, ये तो कल की बात है।
हाँ।
वो मॉडल टाउन अड्डा कहते ही इसलिए थे कि शॉप्स के पीछे एक बहुत बड़ा यार्ड था जिसमें मॉडल टाउन बस सर्विस की बसें,
अड्डा। बस
बसेस थी, बिल्कुल।
वहीं उनकी रिपेयर शेपेयर भी होती थी, तो वहीं बा फ्रंट पे दुकानें थी, पंद्रह बीस पच्चीस होंगे मुझे तो अभी याद।
हम्म।
तो बट I enjoyed it.
और आपने अपना पहला घर तीस साल की उम्र में बना लिया था।
हाँ, मैं उसकी वजह ज़ियाउल की जेलें शेलें काटी।
माशाल्लाह।
अच्छा, वो तो मेरे दोस्त, अभी उनका जिक्र हुआ है इत्तेफाक से, जो मैंने कहा कनाडा में, उस वक्त वो सीईओ थे किसी तगड़ी कंपनी के सऊदी अरेबिया में। तो बचपन के दोस्त हम। उसको जब पता लगा हफीज़ खान की बात कर रहा हूँ, उसने कहा तूने ठेका लिया हुआ है इस मुल्क का, चल।
हम्म।
मेरे पास उस वक्त तो पासपोर्ट भी नहीं था, पासपोर्ट बनवाया, I went to Saudi Arabia, things changed forever. मुझे अपने प्रोफेशन की ज़रूरत नहीं रही कभी।
अच्छा, बिल्कुल इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं। आपने मॉडल टाउन की बात की, पुराना लाहौर भी आपको याद आता है जो आपने पहले, ये आज तो आलूदगी है, धुआं है हर तरफ, गाड़ियों के रश
ये देखो, ये देख, मैं अभी रास्ते में ना, मैं अपने ना गार्ड से शेयर कर रहा था, जब बरकत मार्केट के आगे से गुजरे तो हम हॉस्टल नंबर वन में रहते थे, न्यू कैंपस।
कंस्ट्रक्शन भी डिफरेंट सी हो गई भी अब तो। जी जी जी।
हाँ।
उस वक्त लड़कों के चार और लड़कियों का एक,
पंजाब यूनिवर्सिटी।
ठीक है।
हम्म।
वीराना। तो मैं उस सड़क के बारे में भी बात करता है, मैंने कहा ये ऐसी होती थी, ये वो ब्रिज था जहाँ से मेरे वालिद मुझे और हफीज़ खान को लेके आए हॉस्टल में छोड़ने के लिए। तो ये जो बरकत मार्केट वगैरह वाली सड़क है, दोनों तरफ वीराना था, कुछ नहीं।
जी जी। कुछ नहीं था,
और सोलिंग
सोलिंग थी।
आपके इस हॉल से मेरा ख्याल है वन फोर्थ सोलिंग। हम पैदल लिबर्टी जाया करते थे मूवीज़ वगैरह देखने, दस दस का जत्था बन के लड़कों का हॉस्टल से जाते थे।
हम्म।
तो कभी कभी को गुजरों का कोई रेड़ा गुजरा फलाना, खुद कैंपस
क्या ज़माना था वो भी।
हम्म।
ना, हम कैंपस की नहर बड़ी खूबसूरत साफ सुथरी होती थी, नहाते होते थे वहाँ।
हम्म। नहर तो ब्यूटी है।
सारे दिन में पाँच सात से ज़्यादा गाड़ियाँ नहीं गुजरती थी सारे दिन में।
पाँच सात से ज़्यादा।
हाँ, और ये दो जूसेस होते थे, कोई बेंज था वो तो ख़त्म ख़त्म हो गया इस तरह का, उसकी वो वैगन आया करती थी, चूँकि हमारा हॉस्टल से आगे जाके था कैफेटेरिया, वो वहाँ सप्लाई देने के लिए इस तरह की चीज़ें, या पाँच सात गाड़ियाँ सारे दिन में, इतनी सी नैरो सी सड़क।
हाँ जी। बेंस।
और ये जहाँ बरकत मार्केट और ये और वो और अंडर पासेस, वो खुदा की पनाह, इनमें हम पैदल आया करते थे सर्दियों में, मूंगफलियाँ और चलगोज़े भर के जेबों में, वो फिर बाकी फिर वापसी पे लिबर्टी से सिनेमा में फिल्म देखी, तो ना को बंदा ना बंदे की था।
फिल्में उस वक्त
एक था ये जून हाना एक पिंड है, वो था, बाकी तो दाएं बाएं कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था।
कुछ भी नहीं था, वीराना था।
हाँ, मेरा बड़ा रोमांस रहा है।
फिल्म फिल्म
मैं संतोष भाई, दर्पण भाई, Pakistan के रॉयल फैमिली थी, सबिया भाभी, संतोष भाई, दर्पण भाई, नहीं भाई, इनके जो सबसे छोटे भाई हैं मंसूर,
हम्म।
ये तो इनके फिल्मी नाम थे ना।
हम्म।
ओ मंसूर अब्बास जो सबसे छोटे हैं, वो मेरे जो बहुत ही करीबी दोस्त थे, तो मैं तो बहुत ज़्यादा।
हम्म। ख्वाब देखते थे?
तो फ़िल्मों में
अली नहीं, मैंने कहा मैं फिल्म लिखी है, मतलब गाने लिखे हैं, फिल्म नहीं लिखी।
अच्छा। हाँ।
फ़िल्म राइटर बनने का भी शौक था ना आपको?
लेकिन हैं
फ़िल्म राइटर बनने का भी शौक था।
मैं घर से राइटर, मुझे नहीं पता था इनफैक्ट के जर्नलिज्म।
हाँ जी।
अब तो मैं आसानी के लिए कह देता हूँ ताकि वो लंबी बात ना करनी पड़े।
हाँ।
घर से जब मैंने, मैं मेरे वालिद ने कहा कि why don't you prepare for the civil service, अच्छे ब्राइट स्टूडेंट हो ये।
हम्म।
तो मैंने कहा जी मैंने नहीं। मुझे कहते भी वाई? मैंने कहा जी आई गिव यू, कहते give me one good reason. तो मैंने कहा जी I will give you two good reasons. कहते अच्छा बताओ। मैंने कहा जी पहली बात तो ये है कि मेरी ज़िंदगी में मेरा बॉस कोई नहीं होगा, ये मैंने फैसला कर लिया, और ना मेरा कोई सबॉर्डिनेट होगा। ये तो मुझे तबाह कर देगी ये सर्विस। ज़ाहिर मैं जाऊँगा सत्रहवें ग्रेड से या जो भी था उस वक्त।
हाँ।
तो मैंने कहा जी मैं जाऊँगा, मेरे ऊपर बॉस होगा, वो चवल निकल आया तो मैंने तो बाज नहीं आना, सत्यानाश मेरा होगा। सबॉर्डिनेट मुझे अच्छा लग गया, वो चाहे चपड़ासी हुआ, अगर वो अच्छा गाता हुआ तो मेरा उसके साथ एक तल्लुक बन जाएगा। तो मैंने कहा जी मैंने, मुझे कहते दूसरा, मैंने कहा जी ये जो है ना सफरी सेल्समैन, ये आज लाहौर है, कल कसूर, परसों, मैंने कहा लानत है, कोई ज़िंदगी है।
हम्म। चलो तबादले।
तो मैंने कहा जी, तो हंस के मुझे कहते क्या इस पे फिर हमारा फटाफट। मैंने कहा राइटर, ये मैंने सच छुपाया, झूठ नहीं बोला, सच छुपाया।
हम्म।
मैंने कहा फिल्म का नाम लिया तो थप्पड़ ही ना आ जाए।
<laughs> अच्छा, आपने आधा बोला और आधा जो है ना वो गोल
हाँ, मैंने मैंने ये
जैसे आपने कहा मैं
कर लिया, गोल कर लिया,
नहीं कहा फिल्म राइटर, मैंने कहा राइटर,
गोल कर देता हूँ।
गोल कर लिया।
तो वो मैं गोल कर गया। फिल्म का नहीं मैंने उन्हें कहा, लेकिन मेरे जहन पे छाए हुए थे उस वक्त अनवर कमाल पाशा, रियाज शाहिद।
अच्छा।
उस ज़माने में ना बड़ा ग्लैमर था फिल्म का, अब तो वो टके टोकरी भी नहीं है ना,
हम्म।
हम्म।
तो सारा कुछ ही ख़त्म। वो बड़े बड़े बोर्ड्स, उसके ऊपर कास्ट जो होती थी ना, hero heroine side hero villain वगैरह, इनसे भी बड़े नाम छप लिखे होते थे। रियाज शाहिद की ज़रका,
हम्म।
अनवर कमाल पाशा की कातिल या सरफरोश या जो भी।
हाँ। हम्म।
तो मैंने कहा यार ये काम अच्छा है।
तो वो जो अखबारात में इश्तहारात छपते थे,
फैसिनेट किया आपको।
नहीं, अखबारात से ज़्यादा वो फैसिनेट करते थे मैं।
नहीं जो इश्तहारात अखबारों के फिल्म फिल्म पोस्टर छपते थे, हाँ फिल्म पेज वाला।
हाँ हाँ, फिल्म पेज होता था बाकायदा एक, हाँ वो तो पूरा सफ़ाई होता था फिल्मी इश्तिहारों का।
हम्म।
सबऑर्डिनेट की आपने बात की और फिर वहाँ से आपने कहा गानों की, गानों की बात की आपने, तो यानी कि आपको गानों का शौक़ है, सुनते भी हैं तो गाते भी होंगे।
ना पूरी ज़िंदगी में, ना ना को बॉस हैं।
कोई पसंदीदा गाना जो गुनगुनाते हो?
हाँ नहीं, वो गाना ऐसा नहीं, हालांकि मैं तो आधा मरासी हूँ।
<laughs>
मैं नुसरत फ़तेह अली फैमिली के साथ जो नुसरत फ़तेह अली का आधा हिस्सा बचपन सारा ही, मैं जब तक यूनिवर्सिटी नहीं आ गया हमारे घर में गुजरा है, तो गाने वाने का नहीं और नहीं, फिल्म का मुझे राइटर वो मुझे फिर समझ नहीं।
आ रही थी। तो मेरा दोस्त था तारिक सज्जाद जान, बहुत ही प्यारा दोस्त, डेथ हो गई उसकी जवानी में। वसीम सज्जाद जान नहीं थे जो प्रेसिडेंट भी रहे हैं, स्पीकर भी मेरा ख्याल रहे हैं, उनका छोटा भाई, हाँ तारिक सज्जाद।
ठीक है, नहीं वसीम सज्जाद साहब, हाँ वसीम सज्जाद, हम्म
तो मुझे सरवर सुखेरा साहब ने मेरी कहीं नज़म सुन के तो मुझे ऑफ़र किया, कार्ड दिया, मैं इंग्लैंड से आया हूँ फलाना, वो मैगज़ीन निकाल रहा हूँ, धनक लिखा हुआ, धनक Pakistan का क्रेज़ रहा है,
हम्म पहला
हम्म, धनक।
मोस्ट पॉपुलर, ब्लैक होने वाला। डाइजेस्टों में शकील आदिल ज़ादा साहब का सबरंग और बाकी तो फिर धनक की बादशाह थी।
धनक।
मैंने वो कार्ड लिया पाँच सात, मेरे मैं नज़म पढ़ के निकला था हल्का अरबाब ज़ौक वाई एम सी एस। उन्होंने मुझे कार्ड दिया तो पोलाइटली, बड़ी खूबसूरत अंग्रेज़ी, खूबसूरत आदमी, सॉफ्ट लहजा। मैंने कहा शुक्रिया करके ले लिया, बहुत आई हुई, मैं कार्ड कूड मैंने फेंक दिया। तो पाँच छः दिन के बाद हम गए, पाँच छः दोस्त इकट्ठे, तीन चार मोटर बाइक्स पे।
हम्म
हाइड आउट एक जगह थी मेन मार्केट में, उसके सैंडविचेस बड़े अच्छे थे। तो मुझे मेरा एक दोस्त वो कहता कहता ओ यार वो वो बंदा नहीं मिला था जो उधर हल्का बार चौक वगैरह ये वो वो ये वो धनक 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 का उस वक्त प्लास्टिक साइन बहुत बड़ा लगा हुआ था, न्यून साइन नहीं प्लास्टिक साइन।
हम्म हम्म
शाम ढल रही थी, वो ऑन था। तो मैंने कहा हाँ कार्ड किधर है उसका, कार्ड किधर है? मैंने कहा यार पता नहीं फेंक फूक दिया, तीन चार दिन हो गए किधर। तारिक सज्जाद जान अल्लाह बख्शे, बहुत मेरे घर में उसकी तस्वीर आज भी लगी हुई है, उसकी एटीज़ में डेथ हो गई थी। तो और वो बहुत कम बोलता था, बहुत कम, बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारा। तो अच्छा बाकी दोस्तों ने वो मैंने कहा यार छोड़ो कौन अब जाए उधर दफ्तर दफ्तर, मेरे फहमो गुमान में भी नहीं। तारिक के एक जुमले ने बेसिकली मेरी ज़िंदगी तब्दील कर दी। उसने कहा बात सुन, वो गोरा टाइप बिल्कुल अच्छे स्कूलों के पढ़े हुए, ये वो सारा, उनको फिल्मी शिल्मी ना को पता ना कोई अकल ना कोई तमीज़, वो था भी बड़ा मासूम, दुनियादार था भी नहीं। तो मुझे कहता है यार तू ये बात समझ नहीं आ रही, ये फानो क्या कह रहा है, इरफान था वो चल उधर।
हम्म
अच्छा मुझे थोड़ी हैरत हुई, मैंने कहा यार तारका, ये एबटाबाद का बैकग्राउंड था इनका, तो घर में आंटी वो तारका किधर है ये वो इस तरह।
हाँ
तो वालिद उसके थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर उस ज़माने में, जस्टिस सज्जाद अहमद जान। तो वो कहते कि वो, मैंने कहा यार तारका तेरा दिमाग ख़राब है, की करन जाना रसाला रसूला, यानी उस वक्त तक फिल्म थी सिर्फ, मुझे नहीं पता था कि जर्नलिज्म अखबार ना।
फिल्म।
वो कहता है मुझे, कहता है वो मेरी बात सुन, stupid man, nobody let you enter the studios.
अब की क्या उम्रें होंगी हमारी, बीस इक्कीस, इक्कीस भी शायद नहीं थे। कहता बात सुन, ये मैगजीन ज्वाइन कर ले, तेरा मुँह, तेरी स्टूडियोज में एंट्री हो जाएगी, वरना तो उधर तो सुना है घुसने को नहीं देता किसी।
दाग हो जाएंगे। हाँ। हम्म।
So we went there. Sarwar भाई बहुत प्यार से मिले, गप शप ये वो, दोस्तों को उन्होंने चाय कॉफ़ी, फिर दोस्तों को उन्होंने कहा कि भाई मैं हसन साहब से बात करना चाह रहा हूँ अलहदा।
हम्म।
उधर जाके ही offered me a job and this is how I started. जो पीछे और जितने पैसे मुझे मिले मैं उससे बीस गुना ज़्यादा कमा रहा था। जो कारीगर था दही भल्लों का, उसको वो दे दिया काम कि आज के बाद तुम्हारा। उसके पीछे बाद में मैंने दुकान ले ली थी, उस पर मैंने तिक्के कबाबों का सिलसिला शुरू किया था, वो उसको दे दिया कि आज के बाद ये तुम्हारा।
वाह जी वाह।
मेरे ये पाँच छः दोस्त जो मॉडल टाउन में हैं, ये जब भी आएंगे ये मुफ्त खाएंगे, तुमने मेरा कुछ नहीं देना, आज के बाद ये सब तुम्हारा। खुद जाके धनक ज्वाइन कर ली। That was the beginning.
अच्छा, ये तारके से मुझे याद आया, आपके दोस्त आपको किस नाम से बुलाते थे?
मुझे हसन ही, हाँ, बचपन में निक नेम वगैरह चलता था, वो असरारुल हक के ज़माने में स्कूल में असरार कहते थे, मैं हमारे यहाँ नहीं है
हसन ही कहते थे। हम्म। इस ईद के मौका पर कोई पैगाम देना चाहते हैं सुनने वालों को, इस मुल्क के लोगों को?
यार। पहली बात तो ये है कि पैगाम शगाम देखो, कुरान पाक से बड़ा कोई पैगाम होना है बनी नौ इंसान के लिए, ख़ास तौर पर मुसलमान के लिए, उसमें ये कितना कोई अरे अल्लामा इकबाल रोंदा मर गया बेचारा, तो क्या पैगाम शगाम देना है।
हम्म।
कॉमन सेंस की बात है, जिनको अपनी औलादें अजीज़ हैं वो हुक्मरानों को वोट डाल, डालते हुए उनका आगा पीछा ज़रूर देखें।
ठीक है,
मोमिन एक सुराख से एक बार तो डसा जा सकता है,
दूसरी मर्तबा नहीं देखा जाए।
दूसरी मत
दूसरी बार उसको छित्तर मारने चाहिए।
हसन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लाए और ईद की जो यादें आपकी और ज़िंदगी के हवाले से जो मुख्तलिफ़ आपके तजुर्बात रहे, जि, जिस वक्त से आप गुज़रे, जिस तरीके से जिस तरीके से आपने सारी अपना वक्त गुजारा है मुख्तलिफ़ शोबों में ज़िंदगी के, वो आपने हमारे नाज़रीन के सामने रखी और कुछ आ, जो बेहतरी हो सकती है इस मुल्क के लिए वो भी आपने बयान किया। नाज़रीन कराम, हाँ, बहुत मज़े की, बहुत ये देखें हकीकत से हकीकत से करीब तर, और वो जो सादगी है जिसमें आपको दही भल्ले नज़र आते हैं, जिसमें आपको गोलगप्पे नज़र आते हैं, जिसमें आपको आ, वो लाहौर, हाँ, सीख कबाब और टिक्के और लाहौर पुराना नज़र आता है, गाड़ियों के बगैर छः सात गाड़ियों वाला लाहौर नज़र आता है।
और बहुत मज़े मज़े की बातें बताई हैं, मज़े मज़े के जो किस्से थे ना, हकीकत से, बिल्कुल बिल्कुल। सीख कबाब।
वो सारी चीज़ें आज आपके सामने आई हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हसन साहब का, जैसे हमने अदा किया है। नाज़रीन कराम, प्रोग्राम का वक्त अब अपने इख्तिताम को पहुंचता है। इसी दुआ के साथ को जो यहाँ से पैगाम आज ईद के रोज़ से मिला हसन साहब की तरफ से कि आपको झूठ नहीं बोलना है, आपको कोई भी ताकत दुनिया की सच से नहीं हटा सकती और आपको हर हाल में सच बोलना चाहिए। बुनियादी तौर पर यही पैगाम आज के इस ईद के समा का है। तो मेरा ख्याल है फिर आगे हम्म
और अपने अपनों के साथ ईदें मनाइए, अपने रूठों को मनाइए और मीठी मीठी बातें करें, मीठी मीठी खुशियाँ बांटें और हम भी दे इजाज़त।
आपसे दोबारा मुलाकात होगी जी।
हमारी तरफ से है ईद मुबारक।
Eid Ka Samaa.